बीट्स पर सेकेंड तो दोनों की फ्रीक्वेंसी में चार का अंतर है। बी को वैक्स लगा दिया। अब ये अंतर कितना हो गया? डिफरेंस कितना हो गया? छह का। ठीक हो गया? वैक्स लगाने से ट्यूनिंग फोक की फ्रीक्वेंसी घटती है। वो हिल नहीं पाता, उसका प्रोंग हिल नहीं पाते तो घटती है। तो डिफरेंस क्या हो गया? छह। अब वो कह रहे हैं क्वांटिटी ऑफ़ वैक्स थोड़ा सा हटा दिया। अब फ्रीक्वेंसी फिर से बढ़ गई। वैक्स लगाने से फ्रीक्वेंसी घट गई, हटाने से फ्रीक्वेंसी बढ़ गई। और नंबर ऑफ़ बीट्स एक बार फिर से कितने हो गए? चार। तो बी की फ्रीक्वेंसी क्या है ये बताओ। ठीक चेक करते हैं। पहली बात, एक ए की ट्यूनिंग फोक की फ्रीक्वेंसी 256 गिवन है। शुरू में जब वैक्स लगाया तो उसकी फ्रीक्वेंसी जो, सॉरी, शुरू में ए और बी की जो नंबर ऑफ़ बीट्स हैं वो चार थी। वैक्सीन लगाया, चार थी। तो जो सेकंड ट्यूनिंग फोक है, उसकी फ्रीक्वेंसी या तो ये इससे चार ज़्यादा होगी 260 होगी, या चार कम होगी 252 होगी। इन दोनों में से एक आंसर मार्क करना है। अब वो कहता है कि इसके ऊपर वैक्स लगा दिया और नंबर ऑफ़ बीट्स चार की बजाय छह हो गई। चलो वैक्स लगाते हैं। अगर वैक्स मैं इस पे लगाता हूँ 252 वैक्स लगाने से फ्रीक्वेंसी घटेगी 251, 250, 249 तो क्या कोई ऐसा केस है कि इनका डिफरेंस 6 आ जाए, चार की जगह 6 आ जाए? कैसा हो सकता है? हो सकता है, हो सकता है। 256 और 250 इनका डिफरेंस क्या आ रहा है? 6 आ रहा है, हो सकता है। फिर वो कहता है कि वैक्स लगा दिया, ठीक है, केस आ रहा है। वैक्स थोड़ा सा रिड्यूस कर दिया, थोड़ा कम कर दिया, ताकि नंबर ऑफ़ बीट्स एक बार फिर से कितनी हो जाए? चार हो जाए। अब रिड्यूस करने का मतलब फ्रीक्वेंसी का वापस से क्या होना, ज़्यादा होना। 251 भी हो सकती है 252 भी। अब 252 तब होगी जब वैक्स बिल्कुल भी नहीं होगा। उसने कहा रिड्यूस किया वैक्स, हटाया नहीं। अब जैसे ये केस है 260 पे जब वैक्स लगा, फ्रीक्वेंसी घटती गई, घटती गई, घटती गई। एक ऐसा केस आएगा जब फ्रीक्वेंसी 250 होगी, 250 और 256 आंसर क्या दे रहे हैं? 6। केस सही है, ये भी केस हो सकता है। लेकिन अगर वैक्स हटाएँगे तो 250 से फ्रीक्वेंसी बढ़ के वापस 252 हो जाएगी और फिर डिफरेंस फिर से क्या आएगा? चार। तो 260 आंसर मार्क करेंगे। आप कहेंगे ये भी तो हो सकता है क्योंकि यहाँ छह आंसर भी और चार भी आ रहा है। ये इसलिए मार्क नहीं करेंगे क्योंकि वैक्स हटाया नहीं है, वैक्स को थोड़ा सा कम किया है, लगा रहने दिया है और कम किया है। तो ये केस सूटेबल है। तो इसमें फ्रीक्वेंसी 250 भी आ रही है तो डिफरेंस 6 हो गया, और थोड़ा सा वैक्स हटाने में डिफरेंस फिर से चार भी हो रहा है। तो आंसर क्या मार्क करेंगे? 260 मार्क करेंगे। तो आइडिया समझ में आ रहा है कि कैसे सोचना है इसमें। इस क्वेश्चन को देखना प्लीज।
क्वेश्चन है ट्यूनिंग फोक जिसकी फ्रीक्वेंसी 256 है makes 5 beats per second with a vibrating string of piano. तो एक देखो ट्यूनिंग फोक है और दूसरा ट्यूनिंग फोक नहीं है, दूसरा स्ट्रिंग है। तो ट्यूनिंग फोक की फ्रीक्वेंसी 256 है और पियानो की जो फ्रीक्वेंसी है वो पता नहीं कितनी है, पर इतना पता है ट्यूनिंग फोक और पियानो जब इकट्ठे बजेंगे तो नंबर ऑफ बीट्स कितनी आ रही है, 5। तो पियानो की स्ट्रिंग की फ्रीक्वेंसी या तो 256 प्लस 5 होगी या फिर 256 माइनस 5 होगी, कुछ भी इनमें से एक आंसर मार्क करना है। हाँ, या तो 251 होगी या 261 होगी, एक आंसर होगा। ठीक है, ये तो क्लियर है, पहली स्टेटमेंट क्लियर है। The beat frequency decreases to 2 beats per second. तो पहले इनमें डिफरेंस 5 था, अब क्वेश्चन ये है कि इनमें डिफरेंस 5 की बजाय कितना हो गया, 2 हो गया। जब tension in the piano string is slightly increased, अब टेंशन जो स्ट्रिंग होती है उसकी जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी थी उसका फॉर्मूला था we by two L, या फिर उसका फॉर्मूला था V by one by two L under root of T divided by mu. याद, याद करो स्ट्रेच स्ट्रिंग में ये फॉर्मूला है। तो अगर हम टेंशन बढ़ाते हैं तो फ्रीक्वेंसी बढ़ती है। तो यही तो कह रहे हैं, मैंने टेंशन को बढ़ा दिया जिससे कि पियानो की फ्रीक्वेंसी बढ़ गई, तो नंबर ऑफ बीट्स जो कि पहले 5 आ रही थी, अब नंबर ऑफ बीट्स कितनी बच गई, सिर्फ 2। तो 2 आंसर है। कह रहे हैं कि इस केस में what must be the frequency of the piano string, actual frequency piano की क्या होगी बताओ, 256 प्लस 6 यानी कि 261 होगी या टू, 251 होगी, इनमें से मार्क करना है। तो आपने रूल क्या लगाना है, इनमें से एक चीज मार्क करनी है। आपने टेंशन बढ़ाई है, आपने टेंशन को बढ़ाया, तो मान लो ये 261 है, ये 251 है। आपने टेंशन को बढ़ाया तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, क्योंकि टेंशन बढ़ने से फ्रीक्वेंसी बढ़ती है। तो चलो टेंशन बढ़ाते हैं। मान लो मैं आंसर ये चेक करना चाहता हूं कि आ, मेरा आंसर 261 है कि नहीं, तो मैंने टेंशन को बढ़ाया तो 262 हो गई, 262 हो गई, 263 हो गई, 64, कुछ भी हो सकता है। तो क्या ऐसा हो सकता है कि इसके साथ इसका डिफरेंस 2 रह जाए, क्योंकि नंबर ऑफ बीट्स क्या आनी चाहिए, 2? नहीं, डिफरेंस उल्टा बढ़ता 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 जा रहा है, यानी कि आंसर नहीं हो सकता। चलो इसमें करते हैं, इसकी टेंशन अगर ये आंसर मार्क करते हैं 251 और टेंशन बढ़ाने पे 252, टेंशन बढ़ाने पे 253, टेंशन बढ़ाने पे 250, हाँ हो गया 254 और 256 का डिफरेंस क्या है, 2, तो यानी कि ये केस पॉसिबल है। तो क्या आंसर मार्क करेंगे, आंसर is 251 is the answer. तो समझ में आ रहा है कि कैसे सोच रहे हैं, कभी वैक्स लगाएगा, कभी वो टेंशन बढ़ा देगा, टेंशन बढ़ाने से भी क्या होता है, फ्रीक्वेंसी बढ़ती है।
तो हिट एंड ट्रायल करना पड़ेगा आपको दोनों में। तो आपको एक एक करके टेंशन बढ़ाना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि नया डिफरेंस क्या इसके साथ दो आ रहा है कि नहीं आ रहा, जिसके साथ आ रहा है वो केस मार्क कर देना। ठीक? नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन करो। When two tuning forks one and two are sounded simultaneously, तो नंबर ऑफ बीट्स कितनी है? चार बीट्स पर सेकंड है। ठीक है, तो नंबर ऑफ बीट्स चार है। Now some tape is attached to prong two, fork number two पे टेप लगा दी। टेप लगाने से उसके जो जो प्रॉन्ग्स है वो मूव नहीं कर पाएँगे, तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी कि कम होगी? कम हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी, ठीक तरह मूवमेंट नहीं होगी। तो when tuning forks are sounded again, tape लगाने के बाद तो नंबर ऑफ बीट्स कितनी रह गई? छह। आपको बताना है कि अगर पहले ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी 200 है तो दूसरे की क्या होगी। तो फिर से पढ़ते हैं, एक ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी कितनी है बताओ? 200 गिवन है। शुरू में दूसरे ट्यूनिंग फोर्क के साथ वो कितनी बीट्स दे रहा था? चार। यानी कि या तो आंसर 204 है या आंसर 196 है। सही है, दोनों में से एक आंसर मार्क करें। अब वो क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, जब मैंने टेप लगाई, इस पे टेप लगाई, टेप लगाने से फ्रीक्वेंसी कम हो गई। चलो करके पहले मान लो आपका आंसर 204 है, टेप लगाएँ, फ्रीक्वेंसी कितनी होगी? 203, कितनी होगी? 202, कितनी होगी? 201, कितनी होगी? 200। डिफरेंस क्या आना चाहिए? 6। क्या ऐसा केस पॉसिबल है कि डिफरेंस 6 आ जाए? लग रहा है मुझे। कैसे? 199 भी होगी, फिर 198 भी होगी, 197 भी होगी, 196 भी होगी और 195 भी होगी, 194 भी होगी। डिफरेंस क्या आ गया? 6। ये केस हो सकता है। अच्छा दूसरा भी करें ट्राई, अगर टेप इस पे लगे तो 195 भी होगी, 190, अरे इसके साथ भी डिफरेंस कितना आ गया? 6। दोनों केस पॉसिबल हो सकते हैं, दोनों में आंसर डिफरेंस 6 आ रहा है। आप आंसर वो लिखेंगे जिसमें केस जल्दी अचीव होने वाला है। इतनी टेप पे नहीं लगानी है आपने, थोड़ी टेप लगानी है। वैसे कायदे से दोनों आंसर है, पर एक आंसर मार्क करना है तो जिसका जल्दी आंसर आ रहा है ये रहा वन, तो आपका आंसर 196 मार्क होगा। पॉइंट क्लियर है यहाँ तक? तो कैसे सोच रहे हैं समझ में आ रहा है यहाँ तक? हिट एंड ट्रायल अगेन, तो आपने बेसिकली क्या करना है, जो जल्दी आंसर देगा वो आंसर मार्क कर देना आपने। नेक्स्ट है, ये देखो फिर से, Set of 24 tuning fork, ये तो कर लिया था लास्ट टाइम हमने। Next, in an experiment it was found that tuning fork of sonometer and sonometer, tuning fork है और एक सोनोमीटर क्या होता है, स्ट्रेच्ड स्ट्रिंग होती है। तो tuning fork and sonometer gave 5 beats per second, तो 5 बीट्स पर सेकेंड का डिफरेंस है दोनों में। तो लिख लेते हैं आप, ये आपका ट्यूनिंग फोर्क है और ये स्ट्रेच स्ट्रिंग है। नंबर ऑफ बीट्स कितनी है इसमें, 5 बीट्स पर सेकेंड जनरेट हो रही है। When both the length of the wire, L की वैल्यू फर्स्ट केस में 1 मीटर है और फिर मैंने लेंथ चेंज कर दी, बढ़ा दी, इतने मीटर लेंथ कर दी। Calculate frequency of the fork, आपको इसकी क्या निकालनी है, फ्रीक्वेंसी निकालनी है, क्या है। बस मुझे ये बताओ, इसके अंदर स्ट्रेच स्ट्रिंग में फ्रीक्वेंसी और लेंथ का क्या लेना देना है। Frequency V by two L, stretch string में की ना फंडामेंटल, तो frequency inversely proportional to length है। तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ nu one by nu two is equal to L two by L one. सही है, सही है, यहाँ तक क्लियर है। तो दो फ्रीक्वेंसी की रेशियो आ जाएगी। आपको लेंथ एल वन भी पता है 1 मीटर और आपको लेंथ एल टू भी पता है, तो फ्रीक्वेंसी की रेशियो आ जाएगी। क्लियर है यहाँ तक? तो ये देखो, तो इसमें यही किया हुआ है। सबसे पहले क्या किया, लेंथ पता है, ये रेशियो पता है, आपको ये पता है कि अगर ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी न्यू है तो स्ट्रेच स्ट्रिंग की फ्रीक्वेंसी के साथ नंबर ऑफ बीट्स 5 है, तो स्ट्रिंग की फ्रीक्वेंसी या तो 5 ज्यादा होगी या 5 कम होगी। ये केस क्लियर है। अब स्ट्रिंग की दो फ्रीक्वेंसीज हैं, एक L1 पे एक L2 पे, तो frequency inversely proportional to length है। जब लेंथ कम है तो फ्रीक्वेंसी बड़ी यूज कर लो, जब लेंथ ज्यादा है फ्रीक्वेंसी कम यूज कर लो, क्योंकि दो फ्रीक्वेंसीज हैं और ये तभी पॉसिबल है दो फ्रीक्वेंसीज जब लेंथ एक छोटी और एक बड़ी है। फ्रीक्वेंसी की रेशियो आ गई, यहाँ से सॉल्व करके किसकी वैल्यू आ गई, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आ गई। मेरे को ऐसा फील होता है बीट्स के क्वेश्चन करते हुए, बीट्स कम और पुराना वेव्स ज्यादा यूज कर रहे हैं, हर क्वेश्चन में नई कहानी डाल रहे हैं और नंबर ऑफ बीट्स का तो बेचारा कोई रोल ही नहीं है, बस फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस नंबर ऑफ बीट्स है बस। तो जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन भी कुछ मिलता जुलता ऐसा ही है, देखिए जरा। <clears throat> ट्यूनिंग फोर्क जिसकी फ्रीक्वेंसी 200 हर्ट्ज है is in unison with sonometer wire. Unison क्या होता है? सेम फ्रीक्वेंसी। तो सोनोमीटर की और ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी एकदम सेम है। How many beats per second will be heard? अब कह रहे हैं नंबर ऑफ बीट्स निकाल दो। जब tension in the wire is increase by 2%, tension मैंने बढ़ा दी, टेंशन बढ़ने से क्या होता है? फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, क्योंकि frequency directly proportional to under root of tension है। तो टेंशन बढ़ेगी, फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, ट्यूनिंग फोर्क की तो बढ़ेगी नहीं, तो डिफरेंस कुछ तो आएगा फ्रीक्वेंसी में, जो भी डिफरेंस आएगा वो नंबर ऑफ बीट्स होंगी। तो आप एक काम करें, पहले आप एक काम करें, इसमें ना फ्रीक्वेंसी निकालने की, टेंशन बढ़ने से फ्रीक्वेंसी कितनी बढ़ी। तो रूल नंबर 1, ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी 200 है, टेंशन की वैल्यू इमेजिन कर लें कि जैसे पहले टी है, फिर 2% का मतलब 102 बाई 100 इंटू टी है, ऐसे होता है ना कि टेंशन की वैल्यू पहले केस में टी है और दूसरे केस में टी प्लस दो परसेंट ऑफ़ टी है, ऐसे। या ऐसे कर लें, टेंशन की वैल्यू पहले केस में 100 है, दो परसेंट बढ़ा के कितनी होगी? 102। एक ही बात है, फ्रीक्वेंसी टू परसेंट इंक्रीज हो गई। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं? क्योंकि अल्टीमेटली रेशियो टी, अगर मैं टी भी लेता तो टी से टी क्या हो जाता? कैंसिल, एक ही बात है। फ्रीक्वेंसी की ratio, frequency directly proportional to under root of tension है, तो टेंशन की रेशियो मुझे पता है 102 और 100, वो मैंने निकाल ली यहां से, तो यहां से न्यू टू और न्यू वन की रेशियो आ जाएगी। अब एक तरीका ये है, आप इसको डिवाइड करें और अंडर रूट ले लें, थोड़ा लंबा केस हो जाएगा, 1.02 का अंडर रूट थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, थोड़ा मैथ्स लगा लें। ऐसे केस में 102 लिख लें, 100 प्लस टू, 100 बाई हंड्रेड वन है, अप्रोक्सीमेट बाइनोमियल लगा लें। बाइनोमियल में पहली टर्म वन होनी चाहिए, ये टर्म छोटी और ये बड़ी होनी चाहिए, इन्हें मल्टीप्लाई करके अप्रोक्सीमेट आंसर देखो 1.01 है। ये फायदा है मैथ का बाइनोमियल का, कैसे उसने कैलकुलेशन को देखो, अगर नहीं हो रहा तो कोई बात नहीं, आप इसको अंडर रूट ले लें प्लीज, अंडर रूट लेके भी यही आएगा, ठीक है आता। तो न्यू टू और न्यू वन की रेशियो आ गई, फ्रीक्वेंसी न्यू वन तो पता ही है आपको उसकी कितनी थी, 200 थी, तो यहां से न्यू टू भी आ गया। अब न्यू टू आ गया, न्यू वन पता है, डिफरेंस ऑफ फ्रीक्वेंसी को क्या बोलते हैं, बीट्स, दो बीट्स पर सेकंड है। तो पॉइंट समझ में आ रहा है कि फ्रीक्वेंसी न्यू वन से जब न्यू टू हो गई तो हमने नंबर ऑफ बीट्स कैसे निकालनी है, nu two minus nu one करके, माइनस करके नंबर ऑफ बीट्स आएंगे। तो रूल समझ में आ रहा है कि इसमें क्या रूल है, इसमें कोई डाउट इसमें? Next, two parts of sonometer wire divided by a movable knife differ by 2 mm and produce one beat per second when sounded together. कह रहे जी एक ना नाइफ ले लिया, सोनोमीटर वायर है, सोनोमीटर का मतलब स्ट्रेच स्ट्रिंग है, एक नाइफ से दो हिस्से उसके कर दिया अनइक्वल L1 L2 के। यहां भी वेव जनरेट हुई, यहां भी वेव जनरेट हुई, यहां की फ्रीक्वेंसी न्यू वन है, यहां की फ्रीक्वेंसी न्यू टू है, अलग अलग, दो अलग अलग स्ट्रेच स्ट्रिंग का केस बन गया। अब ये एक स्ट्रेच स्ट्रिंग नहीं है, अब ये दो अलग अलग क्वेश्चन हैं स्ट्रेच स्ट्रिंग के, एल वन एल टू है, न्यू वन न्यू टू है, ठीक है यहां तक। अब वो कह रहा है कि इसमें ये जो डिफरेंस ऑफ लेंथ है, डिफरेंस ऑफ लेंथ वो टू एम एम गिवन है आपको, तो यानी कि L one minus L two point two centimetre given है, और ये टोटल वायर की लेंथ कितनी है, वन मीटर है, एंड में गिवन है, टोटल लेंथ वन मीटर है, L one plus L two one metre है। आपको इसका मतलब डिफरेंस ऑफ लेंथ पता है, आपको टोटल लेंथ भी पता है, साइमल्टेनियसली सॉल्व करके सबसे पहले एल वन एल टू निकाल लो, आगे एल वन एल टू। अब वो क्या कह रहे हैं, अगर मैं यहां पे जनरेट करता हूं फ्रीक्वेंसी तो frequency inversely proportional to length है। तो यहाँ nu one inversely proportional to L one है और nu two inversely proportional to L two है। तो डिफरेंस ऑफ फ्रीक्वेंसी आपको क्वेश्चन में गिवन है कितनी, वन बीट पर सेकेंड। तो नंबर ऑफ बीट्स आपको गिवन है, तो यानी कि nu two minus nu one क्या गिवन है, वन। अब आपको ये पता है कि nu two by nu one one है और nu two inversely proportional to length है, तो nu two L two nu one L one, L one L two हमने निकाला हुआ है, यहाँ से न्यू टू और न्यू वन की रेशियो आ गई, न्यू टू न्यू वन की रेशियो आ गई। इनका डिफरेंस क्वेश्चन में वन बीट्स गिवन है, साइमल्टेनियसली सॉल्व करके nu one and nu two can be calculated, answer आ गया। तो आपको इंडिविजुअल फ्रीक्वेंसीज पता लग गई, दोनों स्ट्रिंग में कितनी बन रही है, आंसर आ गया। तो आइडिया समझ में आ रहा है, बीट्स कम पूछ रहे हैं, पुरानी कहानी स्टैंडिंग वेव्स ज्यादा पूछ रहे हैं, वो बेसिक फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए फ्रीक्वेंसी टेंशन के साथ कैसे रिलेटेड है, फ्रीक्वेंसी लेंथ के साथ कैसे रिलेटेड है, ये सारी चीजें पूछ रहा है। ठीक, नेक्स्ट है ये लो, इसमें two similar sonometer wires of same material produce two beats per second. तो दो सोनोमीटर वायर्स हैं, दोनों में अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज है और दोनों में डिफरेंस ऑफ फ्रीक्वेंसी दो है। लेंथ एक की 50 सेंटीमीटर है और दूसरे की 50.1 सेंटीमीटर, एल वन एल टू पता है, तो frequency inversely proportional to length पता है। Find frequency of two wires, nu one nu two निकालना है आपको इस क्वेश्चन में। ठीक, तो सबसे पहला काम इसमें क्या करना है, frequency inversely proportional to length है और एक कोई भी कांस्टेंट लगा लो के, तो फ्रीक्वेंसी इनवर्सली प्रोपोर्शनल लेंथ है, ये सब पूरे की पूरी टर्म क्या है, कांस्टेंट है। तो पहले केस में फ्रीक्वेंसी न्यू वन है जब लेंथ एल वन है, न्यू टू है एल टू है। आपको डिफरेंस ऑफ फ्रीक्वेंसी क्वेश्चन में नंबर ऑफ बीट्स गिवन है कितनी, टू। अब डिफरेंस निकाल लो, इसमें से इसे माइनस करके ये डिफरेंस आ गया।
तो यहाँ से nu one minus nu two पता है एल वन एल टू पता है। सॉल्व करके क्या आ गया? के आ गया। कांस्टेंट निकाल लिया, क्योंकि हम अभी तक अपना काम प्रोपोर्शनैलिटी में कर रहे थे। अभी वो आपसे क्या पूछ रहा है? आपको न्यू वन की वैल्यू पूछ रहा है। आप इनवर्सली प्रोपोर्शनल से प्रोपोर्शनैलिटी से न्यू वन नहीं निकाल सकते, आपको कांस्टेंट भी चाहिए होगा। अब आपने कांस्टेंट के निकाल लिया यहाँ से, आपको एल वन पता है न्यू वन आ जाएगा। कांस्टेंट के निकाल लिया एल टू पता है न्यू टू आ जाएगा आंसर आ जाएगा। तो अगर एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी है, फिर कांस्टेंट लेना पड़ेगा। अगर डिवीज़न करना है, फिर कांस्टेंट का कांस्टेंट कट ही जाएगा, फिर ऐसी प्रोपोर्शनैलिटी से आंसर चलेगा। ठीक? नेक्स्ट तो calculate speed of sound in gas in which sound waves of wavelength 1 metre and 1.01 metre produce 24 beats in 6 second. पहली बात तो number of beats per second होता है 6 सेकंड में नहीं होती। तो आप पहले 24 को 6 से डिवाइड करके नंबर ऑफ़ बीट्स निकालें जो कि 4 आएगा। अब आपको वो क्या कह रहा है? स्पीड ऑफ़ साउंड गैस के अंदर निकालो, वी निकालो। और वेवलेंथ दो दो हैं, लैम्डा वन लैम्डा टू। अब इसमें फ्रीक्वेंसी क्या होगी? स्पीड ऑफ़ साउंड अगर वी है तो पहली वेवलेंथ लैम्डा वन है तो ये न्यू वन है, लैम्डा टू है तो ये न्यू टू है। डिफरेंस आपको फ्रीक्वेंसी का चार गिवन है, न्यू वन की जगह v by one, nu two की जगह v by one point zero one, solve करके वी की वैल्यू आ गई, आंसर आ गया। ठीक है यहाँ तक।
ज़रूरत नहीं है। ठीक है।